Hello friends, competition community के CG S I prelims program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan. आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं जनरल science के अंतर्गत फिजिक्स के हमारे पहले लेक्चर्स को, जिसमें कि हम फिजिक्स के कुछ महत्वपूर्ण एरिया से कुछ क्वेश्चंस आप सभी के लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे देख रहे हैं कि सदिश राशि क्या है, the vector quantity is. Options are velocity या वेग, हम देखते हैं, दूसरा है मास या द्रव्यमान, तीसरा समय, चौथा लंबाई। अगर इसका आंसर हम करना चाहें तो A is the right answer. Actual में सदिश वाला जो वर्ड आता है, वेक्टर क्वांटिटी जो होती है, उसमें क्या होता है, उसकी कोई एक परिमाण होता है, मैग्नीट्यूड यानी वैल्यूज होता है, दूसरा उसमें डायरेक्शन होता है यानी दिशा भी होती है। ठीक है, तो जैसे कि हम वेग और चाल दो वर्ड यूज करते हैं, है ना, वेलोसिटी एंड द स्पीड. तो वेग चाल बराबर दूरी बटे समय हम कह देते हैं, और वहाँ पे वो क्या है, अदिश राशि है, स्केलर क्वांटिटी है। लेकिन जब वेग की बात करते हैं तो वहाँ दूरी की जगह एक किस दिशा में होगी ये भी हमको पता चलता है, ऐसे विस्थापन हम उसे वर्ड यूज़ कर देते हैं। तो वेलोसिटी बराबर यानी वेग बराबर आपका विस्थापन बटे समय हो जाता है। तो यहाँ पे क्या है, इसका जो है परिमाण यानी कि उसका कोई ना कोई वैल्यू होगा, 10 किलोमीटर 5 किलोमीटर जो भी होगा, है ना, उसका एक वैल्यू होगा, परिमाण होगा, मैग्नीट्यूड होगा। दूसरा वो किस दिशा में हो रहा है, इसलिए तो विस्थापन कह रहे हैं। तो इसलिए ये क्या होगा, आपका वेक्टर क्वांटिटी है, सदिश राशि है, जबकि चाल जो है अदिश राशि है। बाकी ऑप्शन देखते हैं, जैसे मास द्रव्यमान के लिए आपको कोई दिशा की जरूरत तो पड़ती नहीं है, आपको समय देखने के लिए भी दिशा की जरूरत नहीं पड़ती, लंबाई नापने के लिए भी कौन से दिशा में लंबाई नहीं कहते हम, भले उसकी वैल्यू जरूर होती है, मैग्नीट्यूड परिमाण होता है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं बाकी सब क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, अदिश राशि है। Move to the next question, that is प्रकाश वर्ष इकाई है, light year is the unit of दूरी, समय, प्रकाश और धारा। क्या होगा इसका उत्तर? अगर इसे हम समझना चाहें, प्रकाश वर्ष क्या होती है, प्रकाश की किरणों के द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी, मतलब सनलाइट जो निकल रही है उसके द्वारा एक ईयर में जितना लंबा डिस्टेंस वो ट्रेवल किया जाएगा वो लाइट ईयर कहलाता है, प्रकाश की दूरी कहलाती है, प्रकाश वर्ष कहलाती है। ठीक है, प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी, तो इसलिए दूरी वर्ड आ रहा है, that means answer A is the right answer. ठीक है, question option A is the right answer, तो ए इसका सही उत्तर है। अब जो है आपको यहाँ पे समय का इसके साथ कोई रोल नहीं है। हाँ, प्रकाश की किरणों के द्वारा एक वर्ष में चाल जो है जो ट्रेवल किया जा रहा है उसका इससे संबंध है, बट, बट इसकी जो है दूरी का ये एक्चुअल में यूनिट है या मात्रक है, धारा भी इसका रॉन्ग आंसर है। तो अब यहाँ पे एक बात समझिए, जो प्रकाश वर्ष, देखो हमने कहा कि, कि जो आपका सनलाइट एक ईयर में जो ट्रैवल कर रहा है वो डिस्टेंस है, उसके बाद एक वर्ड यूज होता है उसे हम कहते हैं खगोलीय मात्रक या एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। ठीक है, एक वर्ड यूज होता है हमारे पास क्या है, वो होता है पारसेक। ठीक है, तो पारसेक और एक होता है प्रकाश वर्ष, तो तीन चीजें आ गई।
ठीक है, तो सबसे बड़ा मात्रक, दूरी का सबसे बड़ा मात्रक कौन है? तो ये कहा जाएगा पार्सेक सबसे बड़ा मात्रक, रैंक वन देंगे। रैंक टू क्या देंगे आपका एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट एयू को देंगे, खगोलीय मात्रक को, और तीसरा देंगे आपका क्या है, वो है प्रकाश वर्ष। तो यहाँ पे हो जाएगा ये वन, टू और थ्री, ठीक है। इस प्रकार ये सबसे बड़ी दूरी है। तो सबसे बड़ी मात्रक क्या है, पार्सेक है दूरी की। क्लियर हो गया। अब ये क्या है कहा जाएगा, जैसे सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी को खगोलीय मात्रक कह देते हैं, और पार्सेक भी वैसे ही एक और इससे बड़ी यूनिट है, और प्रकाश वर्ष मैंने आपको बता ही दिया। क्लियर हो गया, ये बातें आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। बल की परिभाषा आती है न्यूटन के कौन से लॉ से? न्यूटन गति के पहले नियम से, दूसरे या तीसरे नियम से, है ना। यहाँ पे दो बार थर्ड थर्ड लिख गया, ये एक्चुअल में सेकंड है, ठीक है, आप प्लीज करेक्ट कर लीजिए, ये है आपका सेकंड, ठीक। तो आपका यहाँ पे पहले नियम से या दूसरे नियम से, तीसरे नियम से या गुरुत्वाकर्षण के नियम से, तो बल की परिभाषा की बात जब भी कहा जाएगा तो परिभाषा हमेशा न्यूटन्स के फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन से आता है। लेकिन जब इसका जो है डेरिवेशन यानी व्यंजक जो प्राप्त होता है, है ना, F equal to M A, है ना, यहाँ पे मास इंटू एक्सेलरेशन यानी कि कहा जाएगा यहाँ पे द्रव्यमान गुणित त्वरण, तो ये जो आता है ये न्यूटन गति के दूसरे, दूसरे नियम से आता है। एक्चुअल में दूसरे नियम से ही पहला नियम क्या है, ओरिजिन हुआ है, ठीक है, बात क्लियर हो गया। तो पहले नियम से क्या है, परिभाषा आती है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। दूसरा हम देखते हैं इसका जो व्यंजक या उसका जो फाइनल डेरिवेशन का फाइनल रिजल्ट हमको मिलता है F equal to M A, वो होता है आपके न्यूटन के सेकेंड लॉ से, और सेकेंड लॉ का ही पार्ट होता है वन। एक बात ध्यान रखिएगा, न्यूटन के फर्स्ट लॉ को ही हम क्या कहते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया कहते हैं। क्या कहते हैं, जड़त्व का नियम। क्लियर हो गया। और न्यूटन का थर्ड लॉ तो आप सभी को पता है, प्रत्येक क्रिया के बराबर बराबर विपरीत प्रतिक्रिया होती है, हर एक्शन का रिएक्शन होता है, ठीक। चलिए, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है, चलो उसकी बात कर रहे थे, वो आ ही गया, है ना। न्यूटन के थर्ड लॉ के हिसाब से ये रॉकेट जो है ये इसे भेजा जाता है, उस सिद्धांत पर रॉकेट को ऊपर जाना है, है ना, ऊपर जाना है। अब यहाँ पे क्या होते हैं, फ्यूल भरे होते हैं, ठीक है, क्या क्या भरे होते हैं, फ्यूल, यानी फ्यूल वर्ड भी यूज नहीं कर सकते हम उसको, प्रोपेलेंट या प्रणोदक कहते हैं। प्रणोदक समझते हैं, प्रणोदक या प्रोपेलेंट में इक्वल टू क्या होता है, ये होता है आपका ईंधन यानी कि फ्यूल प्लस आपका होता है ऑक्सीकारक। ये दोनों चीज मिलके क्या बनाते हैं, आपका प्रणोदक बनाते हैं, ठीक है। तो आपके propellant equal to fuel plus oxidising agent ये होता है। तो आ, किस सिद्धांत पर काम, तो यहाँ पे क्या है, प्रोपेलेंट भरे होते हैं, तो ये जब बर्न होती है नीचे की ओर तेजी से प्रेशर डालती है तो उसका अपोजिट जो है ऊपर की ओर ये रॉकेट जाता है। तो न्यूटन के थर्ड लॉ से ये चलता है, ये बात ध्यान रखिएगा। बाकी आपका आर्किमिडीज वाला तो आपका वो वाटर से रिलेटेड है, ठीक है, जहाज के डूबने को हम बताते हैं। यदि हम इक्वेटर से पोल्स की ओर जाते हैं, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की जाते हैं, तो जी का मान, गुरुत्वीय त्वरण जिसे हम कहते हैं, स्मॉल जी का मान वो क्या है, क्या होता है? आप सभी को पता होगा कि जैसे ये हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी में बीच का जो है इक्वेटर या विषुवत रेखा है, है ना, उसे भूमध्य रेखा भी कहा जाता है। और यहाँ पे है आपका नॉर्थ पोल और यहाँ पे है हमारा क्या है, साउथ पोल। तो जब यहाँ पे बात करते हैं हम कहाँ से चल रहे हैं, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर, तो भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर चाहे इधर जाएं चाहे इधर जाएं, तो जी का मान कितना होता है? तो जी का मान जो है इन जनरली क्या होता है, G equal nine point eight metre per second होता है। तो ये आपका 9.8 इसकी वैल्यू होती है। लेकिन जब हम ध्रुवों की ओर जाते हैं तो इस जी का मान जो होता है 10 हो जाता है। तो बढ़ रहा है, 9.8 से 10 हो रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, A is the right answer. Clear हो गया आप सभी को? चलिए मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन। किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? इसे तो आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा फैक्ट याद रखिएगा। 4 डिग्री सेल्सियस पे वाटर का जो डेंसिटी होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। 0 डिग्री तो उसका फ्रीजिंग पॉइंट है, हिमांग बिंदु है। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। बादल किस कारण जो है वायुमंडल में तैरते हैं? तो तैरने जब दो चीज़ों में डेंसिटी का डिफरेंस होता है तो ऑब्वियसली उसी के कारण वो तैरने लगता है। तो यहाँ पे याद रखना, डेंसिटी, लो डेंसिटी के कारण क्या होती है, आ, जो है बादल यानी क्लाउड जो होती है वो क्या है, एटमॉस्फेयर के ऊपर तैरती है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। B is the right answer. Now साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब है ना, the pressure inside a soap bubble. जैसे कि आप नॉर्मली पानी को आप फुहार बनाने का प्रयास करते हैं या फूंक मारते हैं तो कोई बबल नहीं बनता, लेकिन जब वहाँ पे आप डिटर्जेंट घोल देते हैं या साबुन के पानी को फिर उसमें फूंक मारते हैं तो छोटे-छोटे बबल्स बन सकते हैं, ठीक है। यदि वो बबल बन गया तो बबल क्यों बन रहा है? बबल के अंदर का जो है प्रेशर ज़्यादा होता है rather than atmospheric pressure. Atmospheric pressure क्या होता है? प्रति इकाई क्षेत्रफल पर जो अनुभव किया गया जो दाब है उसे हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर या वायुमंडलीय दाब। तो जब ये दाब कम होगा और ये ज़्यादा होगा तब ना ये क्या है, बबल बनेगा, ठीक है। तो साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब कितना होता है, वायुमंडलीय दाब से अधिक होगा, ठीक है। बाकी ऑप्शन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे एक बात ध्यान रखना है, बरा-, बराबर होता है या कम होता है, कम होता तो ये तो क्या है, बबल ही नहीं बन पाता, ठीक है। और वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है, उसका आधा होता है, समथिंग जो भी है, दाब अधिक होता है वायुमंडलीय दाब से, इसका जो है प्रेशर ज़्यादा होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊष्मा के संचरण की विधि है। हम देखते हैं चालन, संवहन, विकिरण और उपरोक्त सभी, कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन। तो ऊष्मा संचरण की जो तीन विधियां हैं उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द एबव होता है। जैसे कि इसका परफेक्ट एग्जांपल, जैसे पूड़ियां तलती है ना, पूरी जो होती है जब उसे बनाते हैं वो कच्ची होती है, जैसे गरम तेल में उसे डालते हैं, ये तीनों चीजें होती हैं, है ना। जैसे मीन्स चालन होता है एक बिंदु से दूसरे बिंदु, उसका क्या है, पहले हीट जो है आगे बढ़ेगी, है ना, फिर उसमें क्या है संवहन भी होगा, आगे भी बढ़ेगा, और जब वो फूलेगा मतलब वो विकिरण वाला पार्ट भी हो जाता है। तो पूड़ी का तलना या पूड़ी को तलने का जो एग्जाम्पल है वो तीनों चीज़ें होती हैं, चालन, संवहन, विकिरण, ये ऊष्मा के जो है तीनों विधियां हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब बैरोमीटर का दाब अचानक गिर जाए तो वह किस बात का द्योतक है, ठीक है। बैरोमीटर प्रेशर जो है, देखो दो चीजें होती हैं कि बैरोमीटर क्या है, वायुमंडलीय दाब का क्या है, वहां पे आ, हम क्या करते हैं, उसे मेजरमेंट करते हैं, है ना, उसे मापा जाता है और उस दाब उसे हम बैरोमीटर कहते हैं। एक वर्ड और सुने होंगे मैनोमीटर। तो मैनोमीटर क्या होता है, वो जो दाब अंतर होता है, प्रेशर डिफरेंस होता है, उसके लिए हम मैनोमीटर यूज करते हैं। तो बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब और मैनोमीटर जो है दाब में अंतर को हमको मेजरमेंट करना होता है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो अचानक से जब गिर जाता है तो याद रखना कि वो कुछ बड़ी चीजें होने वाली है, थंडरस्टॉर्म आने वाला है, आंधी की संभावना होती है। तो C is the right answer. Clear हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं कि वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत क्या है। The working principle of washing machine क्या है? अभिकेंद्र, अभिकेंद्रण, डायलिसिस, अपकेंद्रण या डिफ्यूजन। तो क्या है इसका उत्तर? जैसे कि वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन में हम बात करते हैं क्या है, कपड़े को घुमाया जाता है। तो घुमाया जाता है तो जब चीज़ें गोल घूमती हैं तो दो प्रकार के फोर्स लगते हैं, एक है अभिकेंद्रण और ये है अपकेंद्रण, ठीक है। तो जब अभिकेंद्रण होता है तो अभिकेंद्रण क्या होता है, वो केंद्र की ओर लगता है। जैसे कि कोई चीजें गोल घूम रही है, लाइक समथिंग लाइक दैट, ठीक। तो अभिकेंद्रण में वो क्या है, सेंटर की ओर क्या है, फोर्स लगेगा। लेकिन क्या होता है, अपकेंद्रण क्या है, केंद्र से बाहर की ओर लगेगा। तो बाहर की ओर लगेगा तो आपको यहाँ पे समझना होगा कि जो अपकेंद्रण है, हमको मैल को बाहर निकालना है, ना कि उसमें एक जगह सेंट्रीफ्यूज करना है, एक जगह सेंट्रीपिटल करना है। तो केंद्र की ओर लग रहा है वो क्या है, अभिकेंद्रण है, लेकिन केंद्र से बाहर की ओर लग रहा है सेंट्रीफ्यूगल। तो ऑप्शन यहाँ पे आप जैसे कि आ, आ, कहना चाहिए मक्खन निकालना, मक्खन निकालना या घी निकालने, मक्खन निकालने से भी क्या है, इसी सेंट्रीफ्यूगल वर्ड का यूज़ किया जाता है, इसी मेथड के थ्रू जो है ये वो निकलती है, ठीक है। वैसे क्या है, वॉशिंग मशीन का वाला भी आंसर क्या हो जाएगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, यानी कि अपकेंद्रीय बल के कारण ऐसा होता है। तो C is the right answer. Next चलते हैं हम स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं। स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं किससे? इस्पात से, नरम लोहे से, तांबे से या अल्निको से, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना कि इस्पात या नरम लोहे से हम देखते हैं कि जो है आपका अस्थायी प्रकार का चुंबक बनता है। इस्पात इसका उत्तर नहीं है, तांबा भी उत्तर, उसका उत्तर नहीं है, अल्निको है ना, एल्यूमिनियम निकल कोबाल्ट, ठीक है, ये होता है आपका iron plus aluminium nickel cobalt, ये अल्निको होता है, इससे बनाया जाता है स्थायी चुंबक, ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से हो जाता है? विस्कोसिटी, पृष्ठ तनाव, प्रत्यास्थता या ग्रेविटी। पहले तो आप ग्रेविटी को हटा दीजिए, दूसरा इलास्टिसिटी नाम का कोई इसमें, यानी कि उसमें पानी को खींचते हैं तो क्या अपनी वास्तविक पोजीशन पे वापस लौट के आती है क्या, यानी कि इलास्टिसिटी तो मिलता ही नहीं है, ठीक है, तो ए और बी तो ऐसे ही गलत हो गया। अब विस्कोसिटी क्या है, वो बहने का गुण है, और पृष्ठ तनाव क्या है, उसकी सतह का है ना। तो वो कोई भी चीजें होती है, पृष्ठ तनाव क्या होता है, पानी की बूंद हमेशा क्या करती है, वो अपने आप को बहुत ही आ, आ, चारों तरफ से न्यूनतम स्थान घेरने का वो प्रयास करती है, लेकिन जब ये पृष्ठ तनाव कम होता है तो वो बह जाती है। अब यदि पृष्ठ तनाव ज्यादा है, तनाव का मतलब इस सरफेस के द्वारा अनुभव किया गया वो बल या प्रेशर या टेंशन, जिसके कारण क्या है ये रिस्ट्रिक्ट हो जाती है, छोटे से छोटे बूंद के रूप में इस प्रकार अपने आप को रोकने का प्रयास करती है, ठीक है, तो इस कारण वो गोलाकार बूंद हो जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, पृष्ठ तनाव इसका उत्तर है, ठीक है, सरफेस टेंशन, ठीक, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम कि साबुन को जल में घोलने पर पृष्ठ तनाव घट जाता है, बढ़ जाता है, अपरिवर्तित हो जाता है, पहले घटता है फिर बढ़ता है। इसका आंसर मैं इससे पहले वाले क्वेश्चन में मैं बता भी चुका था कि साबुन को जल में जब साबुन को घोल देते हैं तो होता क्या है, उसमें बबल बनने लगते हैं, है ना। इस प्रकार बबल बनने लगेगा तो बबल क्यों बनेगा, तो जैसे कि यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे सरफेस टेंशन से इसका रिलेशन है, ऊपर से ज़्यादा इस प्रकार प्रेशर डाला जाएगा, है ना, इसमें प्रेशर डाला जाएगा तो ये क्या है, आपका बबल तो बन ही नहीं पाएगा, ठीक है। वो हमने एटमॉस्फेरिक प्रेशर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा था, लेकिन इसकी सतह के द्वारा अनुभव किया गया जो तनाव या बल है उसे ही तो पृष्ठ तनाव कहते हैं, वो सरफेस टेंशन कहते हैं। तो क्या होगा अगर हम यहाँ पे नॉर्मली अगर ज़्यादा प्रेशर क्रिएट कर देंगे तो ये बबल बनेगा ही नहीं। तो इसी प्रकार जल में जैसे ही हम घोल देते हैं तो उसमें क्या होता है, ये सरफेस टेंशन क्या हो जाता है, कम हो जाता है। कम हो जाने के कारण सीधा सीधा ये क्या है, बबल बन जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ये घट जाता है। तो आप डिटर्जेंट डालो, साबुन डालो पानी में, तो पानी में क्या है, उसका सरफेस टेंशन यानी पृष्ठ तनाव कम हो जाता है, जिसके कारण वो बबल बनने लगता है, ठीक है। तो इसका सरफेस, ये आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पानी में लोहे की कील डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है, ये किस सिद्धांत पर आधारित है? ठीक है, पास्कल लॉ नहीं, ये दाब पर आधारित है। आर्किमिडीज प्रिंसिपल से हम एक्सप्लेन करते हैं कि लोहे छोटे की कील डूब जाती है लेकिन विशाल जहाज नहीं डूब पाता। ठीक है, उसमें उत्प्लावन बल या बायोन्सी फोर्स के कारण ऐसा होता है। ठीक है, जिसमें हम इसे आंसर करते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल से। ठीक है, याद रखिए केपलर तो आपके ग्रहों की गति का नियम है, गुरुत्वाकर्षण आपके आ, वो एक यूनिवर्सल लॉ है जिसमें कि ऊपर को ऊपर कोई वस्तु जाती है तो उसे नीचे आना पड़ता है क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स काम करता है। क्यूसेक से क्या मापा जाता है? What is the measured by cusec? Purity of water, ठीक है, प्योरिटी ऑफ वाटर नहीं मापा जाता। दूसरा, जल की गहराई डेप्थनेस भी नहीं मापी जाती। जल का बहाव, अक्सर हम सुनते होंगे किसी डैम से इतना क्यूसेक पानी छोड़ा गया, कितना क्यूसेक छोड़ा गया, तो जल का बहाव है ना, इसे जो है आपको मेजरमेंट किया जाता है। जल की मात्रा भी उसका उत्तर नहीं है। ठीक है, जल की बहाव के आधार पर हम क्यूसेक को मापते हैं। ठीक है, तो ये आंसर क्या हो जाएगा? C is the right answer. Now घड़ी के स्प्रिंग में भंडारित ऊर्जा क्या है? तो अगर हम घड़ी में जो स्प्रिंग होती है इसमें स्टोर क्लॉक स्प्रिंग जो होती है उसमें कौन सी ऊर्जा भंडारित होती है, स्टोर होती है, तो उसे कहा जाएगा। तो हम कहेंगे यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि यहाँ पे पोटेंशियल energy भी है, तो याद रखना क्या है, potential energy plus kinetic energy, ये दोनों ही मिलके क्या बनाते हैं, मैकेनिकल energy बनाते हैं। और इसका आंसर क्या हो जाएगा, यांत्रिक ऊर्जा, मैकेनिकल energy होगा। ठीक है, याद रखना स्प्रिंग जब दबी रहती है और उसके बाद वो काइनेटिक energy, पोटेंशियल energy दोनों उसमें स्टोर रहती है और उसे हम मैकेनिकल energy कह सकते हैं। इसी को यूज़ किया जाता है घड़ी में। ठीक है, तो डेली आप घड़ी की चाबी जो देते हैं इसी का, उसी energy को हम यूज़ करते हैं। चलिए, भाप से अधिक जलता है अपेक्षा, भाप से हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते जल से, क्यों? Hand burns more with steam than the boiling water because भाप में गुप्त उष्मा यानी लैटेंट हीट ज़्यादा होती है। देखिए एक बात समझिए कि अगर हमारे पास जैसे 100 डिग्री सेल्सियस में क्या है, पानी उबल रहा है, तो गर्म पानी में आप हाथ डालते हैं और ये 100 डिग्री का वेपर होता है उसमें आप अगर हाथ डालते हैं तो भाप से आपको ज़्यादा पेन होगा क्योंकि भाप आपकी बॉडी के ज़्यादा अंदर तक चला जाएगा। Point number one. Point number two कि उसकी जो लेटेंट हीट होती है, गुप्त उष्मा होती है। गुप्त उष्मा क्या चीज़ है, है ना, को ऐसी उष्मा जो किसी के अवस्था परिवर्तन करने के लिए आवश्यक होती है उसका गुप्त उष्मा कहलाती है।
है ना, स्टेट जो चेंज हो जाता है। तो आपका यहाँ पे गुप्त उष्मा या लेटेंट हीट जो होती है भाप की ज़्यादा होती है, वेपर की ज़्यादा होती है, इस कारण जो है उसमें आपको ज़्यादा जलन महसूस होती है, ठीक है। तो आप केवल, अ, जो है यहाँ पे बी को आंसर भी कर सकते थे, लेकिन हम यहाँ पे उसका सबसे बेस्ट पॉइंट क्या है, गुप्त उष्मा अधिक होती है, लेटेंट हीट अधिक होती है। हम कहते हैं अगर ये अधिक होगी तो ऑटोमेटिकली वो ज़्यादा अंदर पेनिट्रेट कर ही लेगी, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ऊष्मा गति के प्रथम नियम से क्या संरक्षित होता है। Of the first law of thermodynamics protected by, या क्या चीज़ को वो संरक्षित होता है। कह रहा है कि हम देख रहे हैं मोमेंटम या संवेग, energy, संवेग और ऊर्जा दोनों इनमें से कोई नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी। ये क्या है, energy कंजर्वेशन पर आधारित होता है। प्रथम नियम से ऊर्जा संरक्षण नियम सीधा संबंधित होता है। प्रथम नियम या थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट लॉ ये क्या कहता है कि आ, किसी निकाय को दी जाई गई जो ऊष्मा होती है वो दो चीज़ों में यूटिलाइज होती है। पहला उसकी आंतरिक ऊर्जा को बदलने में, आ, बढ़ाने में, ठीक है, इंटरनल energy को बढ़ाने में, और दूसरा कोई एक्सटर्नल वर्क करने में वहाँ पे होती है। लेकिन वो ऊष्मा जो होती है ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित होती है, ऊर्जा कभी नष्ट नहीं की जा सकती है ना, ना ही उत्पन्न की जा सकती है, बस एक रूप से दूसरे रूप में, one form to another form वो कन्वर्ट हो सकती है, ठीक है, तो उस पर आधारित होती है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो B is the right answer. Next question देखते हैं हम कि पहाड़ों पर पानी निम्नलिखित तापमान पर उबलने लगता है, है ना, 100 डिग्री से कम, 100 डिग्री से अधिक, 100 डिग्री सेल्सियस, इनमें से कोई नहीं। तो पहाड़ मतलब हाइट ज़्यादा, तो ज़्यादा हाइट पर क्या होता है कि आपका वायुमंडलीय दाब जो है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। कम होने पर क्या होता है, देखो यहाँ ज़्यादा हाइट हुआ तो क्या हो गया, आपका वायुमंडलीय दाब कम हो गया। जब ये कम हो गया तो हम देखते हैं कि पानी जिसका एक्चुअल बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस है, जब इस डिग्री पर वो पानी उबलता है, ठीक है, तो उबलने के कारण क्या होता है, वो जो नॉर्मली ये इसका बॉइलिंग पॉइंट होता है, लेकिन जैसे हम पहाड़ पे चलते हैं तो वायुमंडलीय दाब कम होने के कारण ये क्या है, 100 डिग्री से कम में क्या है, ये उबलने लगता है, ठीक है। तो 100 डिग्री से कम में उबलने लगता है तो ये क्या हो जाएगा आपका A is the right answer. Clear हो गया। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। तो आपका ओवरऑल जो है आज हमने 20 क्वेश्चन आप जो हमने कवर किया। फिजिक्स का जो हम अगला सेशन जरूर आपके लिए लेकर आएंगे कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक आप, आप जितने भी लेक्चर्स दिए जा रहे हैं हमारे चैनल पे, सभी का आप जो है डेफिनेटली बहुत भरपूर फ़ायदा उठाइए। किसी प्रकार का कोई भी डाउट होता है तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में भेजिए। इस आज के सेशन में किसी प्रकार का कोई डाउट है तो भी आप भेज सकते हैं। आई होप ये सभी बातें आपको समझ आई होंगी। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, have a nice day.